React js JavaScript का लाइब्रेरी है जिसका यूज़ करके हम यूज़र इंटरफेस को बना सकते हैं। तो आइए देखते हैं यूज़र इंटरफेसेस क्या होता है। यूज़र इंटरफेसेस का मतलब हुआ जो हमारा वेबसाइट का यूआई पार्ट होता है स्क्रीन का, उसको हम बोलते हैं यूज़र इंटरफेसेस। अब ये समझते हैं React.js लाइब्रेरी है या फ्रेमवर्क है। तो React.js एक लाइब्रेरी होता है, इसको फ्रेमवर्क नहीं बोल सकते, इसका यूज़ करके हम यूज़र इंटरफेस को बनाते हैं। React.js इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहला स्टेप है हमें Node.js अपने सिस्टम में इंस्टॉल करना होगा। तो उसके लिए हमको Node.js के वेबसाइट पर जाके और विंडोज़ है आपके पास तो विंडोज़ को विंडोज़ वाला सेटअप डाउनलोड करना पड़ेगा। अगर मैक यूज़र हो तो मैक वाला सेटअप डाउनलोड करना पड़ेगा। तो ये डाउनलोड कर लो, उसके बाद आपको उसको रन करना होगा। तो मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है। आप देखो यहाँ पर मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है क्योंकि मेरा विंडोज़ है तो यहाँ पे मैं नेक्स्ट करूँगा, यहाँ पे मैं एक्सेप्ट कर लूँगा और उसके बाद मैं इसको नेक्स्ट नेक्स्ट क्लिक करके और यहाँ पे क्लिक कर देना automatically install the necessary tools, फिर आप नेक्स्ट करके फिर इंस्टॉल कर दो। तो ये आपसे परमिशन मांगेगा, फिर ये इंस्टॉल हो जाएगा। कुछ टाइम लेगा और ये इंस्टॉल हो जाता है। तो जैसे ही ये इंस्टॉल हो जाएगा उसके बाद आपको क्या करना है, आपको अपना टर्मिनल ओपन करना है। तो यहाँ पे मैं अपना पावर सेल मैंने ओपन किया है, तो उसमें अगर मुझे कोई भी अगर React का एप्लीकेशन बनाना है तो उसके एक स्टेप्स होते हैं। तो उस, उसके लिए मुझे एन पी एस लिखना पड़ेगा, ठीक है। एन पी एस का यूज़ करके हम React एप्लीकेशन को हम इंस्टॉल कर सकते हैं। तो N P S space create react app, ठीक है। तो आपको इतना लिखना पड़ेगा और उसके बाद आपको अपना React का नाम, React का जो ऐप है उसका नाम लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पे जैसे आप लिख रहे हो माई React ऐप, अब इसको आप इंटर करोगे तो आप देखोगे कि बहुत सारा स्टेप्स रन होगा और उसके बाद आपका इंस्टॉल हो जाएगा। हाँ, तो अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये शुरू हो गया है। तो ये डिपेंड करता था है कि आपका इंटरनेट स्पीड कैसा है। तो मेरा इंटरनेट स्पीड उतना अच्छा है नहीं, बट ये मुझे लगता है ज़्यादा टाइम लेगा नहीं, तो ये इंस्टॉल हो जाएगा। जैसे ही ये इंस्टॉल होगा आपके पास एक React एप्लीकेशन बन जाएगा। फिर आपको उस एप्लीकेशन में जाके आप विजुअल स्टूडियो में उसको खोल सकते हो। इसको देखते हैं, इंस्टॉल होते हैं, देखते हैं। क्योंकि आप पहली बार कर रहे हो तो आपको टाइम ज़्यादा लगेगा, फिर बाद में जब दूसरी बार करोगे तो टाइम पहले से कम लगेगा, क्योंकि वो जितने भी उसको पैकेजेस होते हैं वो आपके सिस्टम में उसको इंस्टॉल करने होते हैं। तो एक बार पैकेज में इंस्टॉल जितना टाइम लगना है वो लगेगा, उसके बाद कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत है नहीं।
अभी ये ये हो जाता है, जब ये पूरा इंस्टॉल हो जाएगा फिर मैं आपसे मिलता हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये इंस्टॉल हो गया है। अब हम इसको, हमारा जो नाम था React का एप्लीकेशन का, तो मैं उस एप्लीकेशन में जाऊँगा, तो मैं सी डी का यूज़ करूँगा और मैं, मेरा नाम था ऐप का माई React ऐप, तो C D my React app करूँगा, ठीक है। तो अब मैं उसमें, उस एप्लीकेशन में चला गया हूँ। अब मुझे React एप्लीकेशन को स्टार्ट करने के लिए मुझे एक इंस्ट्रक्शन लिखना होगा, एन पी एम स्टार्ट। इसका यूज़ करके आप अपने React एप्लीकेशन को रन कर सकते हो। तो अब हम अपना पहला React एप्लीकेशन को रन करने वाले हैं। ये स्टार्ट होगा। हाँ, कॉन्ग्रेचुलेशंस, ये आपका पहला React एप्लीकेशन रन हो गया। अब आपको, आप चाहो तो इसको विजुअल स्टूडियो में खोल सकते हो। आपको देखना होगा कि वो कहाँ पे है, यूजर्स में है, फोल्डर में है, और आज का आपको देखना होगा कहाँ पे है। तो आज है चार तारीख, यहाँ पे देखो ये खुल गया। अब इसको चाहो तो यहाँ से कर सकते हो, पर यहाँ से ओपन इन टर्मिनल आया तो विजुअल स्टूडियो को राइट क्लिक खोलो और आप यहाँ से फाइल में जाके ओपन फोल्डर करो, ठीक है। फिर यहाँ पे आपको उस एच टी एम एल फोल्डर में जाना होगा, सॉरी आपको उस फोल्डर में जाना होगा। तो यहाँ पे फोल्डर है, आपको यूजर्स में जाना पड़ेगा, दिस पीसी में जाओ, ठीक है, फिर यूजर्स में जाओ, फिर इसमें जाओ, उसके बाद यह आज का है तो इसको आप खोल लो, तो आपका विजुअल स्टूडियो में ऐसे खुलता है, ठीक है। अब आप चाहो तो अपने कोड में चेंजेस कर सकते हो। तो आइए हम अपना सबसे पहले जो हमारा जो कोड होता है तो बेसिक एग्जांपल से शुरू करते हैं। तो आप कभी भी कोडिंग कोई कोडिंग करते हो तो आप हेलो वर्ल्ड से शुरू करते हो, वो प्राइम एग्जांपल है। तो यहाँ पे भी हम वही करने वाले हैं। यहाँ पे सोर्स में हमारा मेन कोड है, इंडेक्स पब्लिक में हमारा इंडेक्स डॉट एच टी है, यहाँ पे रूट प्रेजेंट होगा। तो यहाँ पे ऐप डॉट जे एस है जिसमें हम अपना कोड लिख रहे हैं। जो आप प्रिंट हुआ था वो आपको इसी के बेसिस पे हुआ था। तो अब हम ये क्या करेंगे, यहाँ पे अंदर जितना चीज़ें मैं सब रिमूव कर दूँगा। उसके बाद मैं यहाँ पे हेलो वर्ल्ड प्रिंट करूँगा। ये हेलो वर्ल्ड बेसिक प्रोग्रामिंग अगर कर रहे हो, स्टार्ट कर रहे हो, तो आपको सबसे पहला चीज़ हेलो वर्ल्ड लिखना आना चाहिए। यहाँ पे मैं एच वन टैग का यूज़ करूँगा, फिर मैं हेलो वर्ल्ड प्रिंट करूँगा। तो आप यहाँ पे सोच रहे होगे कि ये ये एच टी एम एल का पार्ट है। ये एच टी एम एल का पार्ट नहीं, बेसिकली ये हमारा जे एस एस है। हम अगली वीडियो में देखेंगे कि जे एस एस होता क्या है। तो अभी फ़िलहाल इसको हम रन करते हैं। अब यहाँ से मैं जाता हूँ टर्मिनल में, एक मैं नया टर्मिनल खोलता हूँ और यहाँ पे मैं एन पी एम स्टार्ट करता हूँ। तो आप ये नोटिस करोगे कि अब ये React एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहा है और उसमें हेलो वर्ल्ड प्रिंट हो जाएगा। तो ये है आपका hello world, congratulations, you have written your first program in React JS. तो इंट्रोडक्शन के इतना ही था। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। प्लीज़ मैं हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों को शेयर करें ताकि वो भी React JS सीख सकें। Thank you.